Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की beautician class में हम facial के बारे में बात करेंगे कि facial क्या होता है और facial करने के में हमें क्या-क्या सामग्री चाहिए होता है और facial krne ki vidhi, यानी कि हमें किस तरह से facial करना है। एंड उसके बाद हम इसके facial करने के लाभ के बारे में जानेंगे, सावधानियों के बारे में जानेंगे और कौन-कौन से facial किट्स आते हैं मार्केट में, इसके बारे में जानेंगे। अगर आप भी ऑनलाइन beautyparlourcourse सीख रही हैं और beautician course की फाइल रेडी कर रही हैं तो आप भी इसे नोट कर लीजिए। तो सबसे पहले हम अपना हेडिंग डाल देंगे facial, ठीक है। उसके बाद हमारा हेडिंग facial क्या है, व्हाट इज़ facial. तो facial एक ही समय में चमकदार और हेल्दी स्किन पाने का एक शानदार तरीका है और इसे करने से हमारी त्वचा, त्वचा खिल उठती है, डेड स्किन कालापन हट जाता है, त्वचा का सौंदर्य बढ़ने की एक प्रक्रिया है। तो जैसे कि यह एक तरह का स्किन ट्रीटमेंट है जिसमें हम क्लींजिंग करते हैं, फेस पैक, स्क्रब, मसाज करते हैं और कई तरह के क्रीम का इस्तेमाल करके हम जो चेहरे की अंदरूनी गंदगी होती है उसकी सफाई करते हैं, यानी अंदरूनी हम सफाई करते हैं। तो हमारे चेहरे की जो झुर्रियाँ होती हैं, डार्क स्पॉट होता है या फिर पिंपल्स की समस्या होती हैं, तो facial कराने से ये सब सारे समस्याओं से हम सुधार पा सकते हैं। उसके बाद हमारा हेडिंग है facial में प्रयोग की जाने वाली सामग्री। तो फर्स्ट नंबर पे है हमारा बाउल, सेकेंड नंबर है हमारा टॉवेल, थर्ड नंबर है कॉटन, फोर्थ नंबर पे है हमारा facial बैंड, फिफ्थ नंबर है एप्रिन या गाउन, सिक्स नंबर है black head pin, seven number है ब्रश, एट नंबर है facail kit, नाइन नंबर है स्प्रे, टेन नंबर है पानी या गुलाब जल, ग्यारह नंबर पे हमारा टोनर, बारह नंबर है हमारा टिश्यू पेपर। Facial krne ki vidhi हेडिंग डाल देंगे। तो सबसे पहला स्टेप होगा हमारा क्लींजिंग। तो यहाँ पे हम थोड़ी सी मात्रा में हम क्लींजर लेंगे और चेहरे पर लगा के हल्के हाथ से मसाज करेंगे। पाँच मिनट तक मसाज करना है हमें। उसके बाद कॉटन से चेहरा साफ कर लेंगे। तो जो कॉटन हम यूज़ करेंगे उसे पहले हम पानी में भिंगा लेंगे और पानी सारा निचोड़ कर फिर हम चेहरे को अपना क्लीन करेंगे, ठीक। एंड पेज को टर्न कर लेते हैं। एंड सेकेंड नंबर है हमारा स्क्रब। तो स्क्रब करने से पहले, जैसे कि बहुत लोगों को facial कराते टाइम साथ में ब्लीच भी करना होता है, तो आप क्लींजर के बाद ब्लीच करेंगी, उसके बाद हम स्क्रब करेंगे, ठीक है। तो स्क्रब, तो स्क्रब को पूरे चेहरे पे लगा के तीन से चार मिनट तक सर्कुलर मोशन में मसाज करना है। यहाँ पे आपको बिल्कुल हल्के हाथों से मसाज करना, हार्ड हाथ नहीं चलाना, नहीं तो जो हमारे चेहरे जो हैं, जो स्क्रब के दाने होते हैं उससे घिस जाएंगे। फिर चेहरे को साफ कर लेंगे। इसके बाद ब्लैक हेड और वाइट हेड निकाल लेंगे। एंड उसके बाद आता है मसाज।
तो मसाज क्रीम लेकर चेहरे को पाँच मिनट तक मसाज करेंगे और मसाज क्रीम के ऊपर जेल क्रीम लगाकर दस मिनट मसाज करेंगे। जैसे कि मसाज Facial kit में मसाज क्रीम भी आता है और जेल मसाज क्रीम भी आता है, तो दोनों को हमें एक साथ करना है। तो पहले हमें मसाज क्रीम से पाँच मिनट तक मसाज करेंगे, फिर मसाज क्रीम के ऊपर ही, यानी हमको क्लीन नहीं करना है, उसी के ऊपर ही जेल वाला मसाज क्रीम लगाकर दस मिनट तक मसाज करेंगे। फिर फेस को अच्छे से साफ कर लेंगे, यानी कॉटन से क्लीन कर लेंगे, ठीक। एंड लास्ट नंबर है हमारा फेस पैक। तो फेस पैक को कुछ मात्रा लेकर अपने चेहरे पे लगाएं और पंद्रह मिनट के बाद ठंडे पानी से क्लीन कर लें। यानी कि जो फेस पैक है हम उसको लगा देंगे, पंद्रह से बीस मिनट भी लग सकता है। जब जब तक फेस पैक आपका चेहरे पे सूख न जाए तब तक उसे आप क्लीन ना करें। तो जब फेस पैक आपका सूख जाएगा तो आप पहले हाथों में हल्का सा पानी लीजिए, फिर उसको हल्का फेस पैक को गीला करिए, फिर उसको मसाज करते हुए हटा के फिर कॉटन से क्लीन कर लीजिए। इसके बाद टोनर लगा लेंगे। इसके बाद मॉइस्चराइजर की कुछ मात्रा लेकर अपने चेहरे पे सर्कुलर मोशन में लगाएंगे, ठीक है। तो ये था हमारा Facial krne ki vidhi। आइए नेक्स्ट पेज पे हम देखते हैं इसके लाभ के बारे में। तो Facial करने के लाभ, तो फर्स्ट नंबर जो है हमारा ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है। सेकेंड नंबर है स्ट्रेस कम हो जाता है। थर्ड नंबर है चेहरे पे चमक और निखार आता है। स्किन के से मुहासे हटाने में काम आता है, ब्लैक हेड्स हटाने में भी काम आता है। तो, तो ये थी Facial के लाभ। अब इसके सावधानियों के बारे में जानते हैं। तो धूप में जाने से बचें। तो Facial कराने के तुरंत बाद आप बिल्कुल धूप में ना जाएं। अगर आप धूप में जा भी रही हैं तो सनस्क्रीन लगा के निकलें और कोशिश करें कि आप धूप में ना जाएं। सेकेंड नंबर है हमारा तीन से चार दिन तक स्क्रब ना करें। थर्ड नंबर है साबुन का साबुन ना करें यूज, यानी साबुन का प्रयोग ना यूज़ करें। चौथे नंबर पे है हमारा एक्सपायरी देखकर उपयोग करें किट, यानी जो भी हम Facial kit यूज़ करेंगे आप उसको पहले देख लीजिएगा कि ये एक्सपायर डेट तो नहीं है, तब आप इसको इस्तेमाल में लाइएगा। तो यहाँ पे कुछ हमारे Facial किट्स के हम नाम लिखे हैं, तो आप भी इसे नोट कर लीजिएगा। VLC facial kit, Lotus facial kit, O three facial kit, Nature's facial kit, Shahnaz Hussain facial kit, Aroma magic facial kit, Biotique facial kit, Oriflame facial kit. तो ये थे हमारे कुछ Facial किट्स के नाम। तो आपको जो भी Facial kit सूट करता है आप अपनी स्किन के हिसाब से वही यूज़ करें। तो ये थी हमारी Facial की थ्योरी। तो आप भी इसे नोट कर लीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए।